और जाति जनगणना कराने में और बैलेट पेपर से चुनाव कराने में तुम इतने लोकप्रिय हो तो तुम्हारी क्यों फट पड़ी फटी पड़ी हो रही है? और इस बार देश की जनता ये कहती हुई घूम रही है कि अगर हमारे बूथ पे ईवीएम से चुनाव हुआ तो हम ईवीएम की होली जलाएँगे, यानी ईवीएम में वोट देने जाएँगे तोड़ ताड़ देंगे। क्या कर लेगी? कितनी फोर्स तुम लगा दोगे? क्या कर लोगे? ये सरकार कुल मिलाकर के जनहित के तमाम मुद्दों पर घिरी हुई अपने आप को महसूस कर रही है। हाँ, ये मैं दावे के साथ कह रहा हूँ कि ये CHINA से झड़प करा करके हजार दो हजार सैनिकों को मरवा करके कफन की राजनीति करेगा। कफन की राजनीति, फिर कर रहा हूँ, कफन की राजनीति करेगा। ये सरकार बेलगाम हो गई है, तानाशाही पे उतर गई है। ये सरकार CHINA के एजेंट के तौर पे काम कर रही है। आरएसएस और बीजेपी बैकफुट पे है। नरेंद्र MODI पीएम नहीं होने जा रहे हैं।
नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। मुंबई पुलिस द्वारा जो सलमान अजहरी को गिरफ्तार कर लिया गया है और उसके बाद उनको गिरफ्तार करने की जो वजह बताई जा रही है, जो उन्होंने हेट स्पीच दी है, उसके बेसिस पर उनको गिरफ्तार किया गया है। तो इसी पे बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं चतुर्वेदी जी। सर, क्या कहेंगे, क्या उनकी गिरफ्तारी सही है?
बिल्कुल गलत है। देश की सरकार, माननीय नरेंद्र दामोदर दास MODI की सरकार, महाराष्ट्र में, कर्नाटक में, तेलंगाना में, आंध्र प्रदेश में और जो आदिवासी आंदोलन शुरू हो गए हैं हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी के बाद, ये जो सरकार है बैकफुट पे आ गई है। इसकी जो सीटें हैं लगभग 100 से 150 घटती हुई बताई जा रही हैं। राम मंदिर का जो इन्होंने असमय शिलान्यास किया, प्राण प्रतिष्ठा किया, उद्घाटन किया, वो फीका पड़ता जा रहा है। वो सम, वो जो मुद्दा इनका समाप्त हो गया, क्योंकि सबसे बड़ा जो मुद्दा इस समय तूल पकड़ा हुआ था वो था हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी, बेवजह गिरफ्तारी। हेट स्पीच का मामला अब हिंदुस्तान में कोई सुनने को तैयार नहीं है। बीजेपी के चाल और चरित्र चेहरे को लोग अच्छी तरीके से भांप चुके हैं, जान चुके हैं। देश की समस्या जो है बेरोजगारी है, भुखमरी है, महिलाओं का उत्पीड़न है, किसानों की समस्या है। इसमें सरकार बच रही है, भग रही है। किसान आंदोलन भी शुरू होने जा रहे हैं। तो बीजेपी के पास एक ही मुद्दा है, हिंदू मुसलमान, भारत पाकिस्तान, मंदिर मस्जिद। अब जाए तो जाए सरकार कहाँ? PARLIAMENT में प्रधानमंत्री को जो टोका टिप्पणी हो रही है, गलत बयानी पर लोग टोक रहे हैं, तो प्रधानमंत्री की जुबान लड़खड़ाई जा रही है। सच बोल रहे हैं, हालाँकि हमेशा ही झूठा बोलते हैं। इनकी सरकार की सबसे बड़ी समस्या जो हो गई है, इनकी जो वित्त मंत्री हैं जितना कुछ लाई हैं, आज हमारे देश की अर्थव्यवस्था की स्थिति वो हो गई है कि डॉलर हमारे वहाँ जो रखा रहता था, डॉलर के मुकाबले रुपए की कीमत इतनी तेज़ी से गिरी है कि एशिया के मुख्य दस देशों में सबसे निचले पावदान पर, यानी हमारे वहाँ के रुपए की कीमत भूटान की करेंसी के बराबर हो गई है। आप समझ सकती हैं कि भारत में अगर हम ये जो है ईंधन वाला सामान गल्फ कंट्री से लाते हैं या RUSSIA से लाते हैं, तो हमको उसकी दुगनी तिगुनी कीमत चुकानी पड़ेगी। माननीय प्रधानमंत्री और आरएसएस की समस्या जो सबसे बड़ी बात है कि जब माननीय अधीर रंजन चौधरी ने इनको घेरा और जो जो भी बात है पंडित राहुल गांधी ने कहा, PARLIAMENT में कहा, PARLIAMENT से बाहर कहा, भारत जोड़ो यात्रा के दौरान कहा, भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान बोल रहे हैं, वो सब सच होती जा रही है। तो जनता इस समय, देश की जनता भौचकी हो गई, अपने आप को ठगा महसूस कर रही है। आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा, मेन स्ट्रीम मीडिया जो है बराबर जो ज्वलंत मुद्दे हैं उसको दिखा नहीं रही है। चाहे वो झारखंड में आदिवासियों का आंदोलन जो चल रहा है या लेह लद्दाख में जो आंदोलन चल रहा है। लेह लद्दाख में इस वक्त जो तापमान है माइनस ज़ीरो पॉइंट एट डिग्री है। तो आप खुद सोच लीजिए कि यहाँ बीस बीस डिग्री माइनस तापमान के बावजूद जनता लाखों लाख की संख्या में रोड पे है। आदिवासी हैं, आदिवासियों की पूरी संख्या हिंदुस्तान में, भारत में लगभग लगभग 20 से 22 करोड़ बताई जाती है। 20 से 22 करोड़ इनके भी मतदाता रहे होंगे, जो इनके लोक लुभावने भाषणबाजी में आ गए होंगे, वादों में आ गए होंगे। ये सरकार कुल मिलाकर के जनहित के तमाम मुद्दों पर घिरी हुई अपने आप को महसूस कर रही है। और यह देश को किस किस मामले पंद्रह लाख वाला इनका जुमला साबित हुआ, दो करोड़ नौकरी जुमला साबित हुई, तो तमाम तरह की समस्याएँ इस देश को ग्रसित है।
आप कह रहे हैं कि उनके पास कोई मुद्दा नहीं रह गया, वो धर्म का मुद्दा लेके आ जाते हैं, लेकिन उसके बाद जो सलमान अजहरी है वो इस तरीके की हेट स्पीच देंगे तो उनको गिरफ्तार किया जाएगा ना।
यति नरसिम्हा नंद उन्होंने भी हेड दिया था। इन्हीं के अनुराग ठाकुर हैं, गोली मारो सो एंड सो, इन्हीं के तमाम लोग जो हेड स्पीच देते हैं, इन्हीं के बिधूड़ी हैं, उन्होंने PARLIAMENT में सर आम गाली दी। इन्हीं के पार्टी के सांसद है बृजभूषण शरण सिंह के ऊपर क्या आरोप लगा, इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं हुई, मणिपुर में अपराधियों के साथ कार्रवाई क्यों नहीं हुई। कुल मिलाकर के दुनिया में जमीन का घोटाला हमने सुना है, पानी का घोटाला सुना है, तेल का घोटाला, नौकरियों में घोटाला मैंने सुना है, सब लोगों ने सुना, लेकिन हवा में घोटाला पहली बार। इन्हीं के प्रिय हेमंत विश्व शर्मा आसाम के मुख्यमंत्री हैं, वहां हेलीकॉप्टर जो मुहैया कराई जाती है गवर्नमेंट के तरफ से, तो आसाम के एरिए में उसी हेलीकॉप्टर से प्रचार करने पहुंच गए सरकारी खर्चे पर। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और राजस्थान, तो इनको किराए के हेलीकॉप्टर से जाना चाहिए था। आप सरकारी काम से तो जा नहीं रहे हैं, लेकिन उसका भी आसाम से जितनी टैक्स पेयरों के पैसे का ही लोग सदुपयोग नहीं दुरुपयोग कर रहे हैं, जो जनहित के मुद्दों पर खर्चा करना, हॉस्पिटल हो, स्कूल कॉलेज बने, सड़कें बने और तमाम शिक्षण संस्थानों का हो, लोगों के रोजगार की समस्या का समाधान हो, ग्राम का ग्रामीण विकास में लगाया जा।
तो आप लाइए ना इस बार 2024 में जनता लाएगी उनको, इन तमाम मुद्दों पर भी बात करेंगे।
देखिए, मैं आपको बता दूं, तमाम सनातन धर्म के साधु संतों ने भी विरोध किया है कि ये गवर्नमेंट उस मौलाना जी के साथ गलत कर रही है। देश की के तमाम धर्मों के लोगों ने विरोध करना शुरू कर दिया है। सरकार बैकफुट पे है। सुनने में आ रहा है कि शायद उनकी उनको जमानत मिल गई है या मिलने वाली है। ये घिर गए हैं सबसे बड़े मुद्दे पर, जो चंडीगढ़ में चुन, मेयर चुना हुआ, जो घपलेबाजी है, इनका चहेता अफसर जेल जाने के कागार पर है, पहुंच गया है।
लेकिन आपने खुद देख लिया ना कि वहाँ पे बैलेट पेपर से चुनाव हुए तो उसमें भी किस तरीके से धांधलेबाजी की गई। तो अब सोचिए कि अगर पूरे देश में इसी से चुनाव होंगे तो फिर कितनी बड़ी धांधलेबाजी की जा सकती है।
इसीलिए तो ईवीएम का आंदोलन जन आंदोलन का रूप ले चुका है और इस बार देश की जनता ये कहती हुई घूम रही है कि अगर हमारे बूथ पे ईवीएम से चुनाव हुआ तो हम ईवीएम की होली जलाएंगे, यानी ईवीएम में वोट देने जाएंगे तोड़ ताड़ देंगे। तो ये कहीं स्थिति भयावह न हो जाए, उसके लिए देश की जनता एकदम तैयार हो गई है।
तो आप लोग वहां तक जाने भी देंगे, वहीं से आपको डिटेन करके ले जाएंगे?
भाई वोट देने जनता जाएगी और जनता मान ली वोट हम देने गए या जनता गई या कोई महिला गई, उसको अंदेशा हुआ कि हमारा वोट वहां नहीं जा रहा, उठाई या पटक दी मशीन, आप पूरा गांव एक साथ हो गया, क्या कर लेगी?
हाँ।
कितनी फोर्स तुम लगा दोगे, क्या कर लोगे? देखिए, ये सरकार बेलगाम हो गई है, तानाशाही पे उतर गई है। ये सरकार CHINA के एजेंट के तौर पे काम कर रही है, आरएसएस और बीजेपी बैकफुट पे है। और अगर 50 सीटें कम हुई तो जान लीजिए कि नरेंद्र MODI पीएम नहीं होने जा रहे हैं।
हाँ।
इनके भीतर खुदा बगावत होने जा रही है। राजनाथ सिंह जी का टिकट कट रहा है, श्रीमती मेनका गांधी का टिकट कर रहा कट रहा है, वरुण गांधी का टिकट कट रहा है, नितिन गडकरी का टिकट कर कट रहा है, रीता बहुगुणा जोशी का कट कट रहा है, हेमा मालिनी का कट रहा है, जगदम्बिका पाल का कट रहा है, रमापति राम त्रिपाठी का कट रहा है।
हाँ। हाँ। लेकिन MODI का नहीं कट रहा है कहीं से भी।
MODI तो उसके सर्वमान्य हैं।
हाँ।
ये दोनों गुजराती लाभी मिल करके क्या कर रही है कि देश को तहस नहस करने पे उतारू हो गई है। अब MODI जी ये भूल रहे हैं कि जब स्वर्गीय श्रीमती इंदिरा गांधी जेल जा सकती हैं तो तुम तो लंबा जाओगे, तुम्हारे पास उतना जनमानस है नहीं,
हम्म। हम्म।
तुम तो उस आंकड़े को छू भी नहीं पाओगे।
हम्म। और उन्होंने ये भी बोला है कि जैसे जाति जनगणना की बात होती है कि हम लोग बहुजन समाज का कुछ नहीं करते हैं, बहुजन समाज के लिए काम नहीं करते, उन्होंने संसद में बोल दिया कि इतना बड़ा ओबीसी मैं दिख नहीं रहा हूँ क्या?
हाँ, ओबीसी बहुत बड़े हैं, इनसे बड़ा ओबीसी कोई नहीं है। हाँ, कल तक तुम कहते फिर रहे थे, बेशर्मी की इंतहा पार कर रहे हो कि इस देश में दो ही जातियां, अमीर और गरीब, तो ओबीसी कहाँ से तुम लाए? और जाति जनगणना कराने में और बैलेट पेपर से चुनाव कराने में तुम इतने लोकप्रिय हो तो तुम्हारी क्यों फट पड़ी फटी पड़ी हो रही है? तो मेरे कहने का मतलब मतलब ये है कि अब देश की जनता इनके झांसे में नहीं आने वाली है। कुल मिलाकर के चाहे हिंदू मुसलमान करें, भारत पाकिस्तान करें या कुछ भी करें, हाँ ये मैं दावे के साथ कह रहा हूं कि ये CHINA से झड़प करा करके हजार दो हजार सैनिकों को मरवा करके कफन की राजनीति करेगा। कफन की राजनीति, फिर कर रहा हूं, कफन की राजनीति करेगा। इसलिए मैं देश की जनता से हाथ जोड़ करके प्रार्थना आपके चैनल के मार्फत कर रहा हूं कि जनता सावधान हो जाइए। इस दे, देश रहेगा तो हम और आप हैं, नहीं तो हमारे पूर्वजों ने गुलामी देखी है, गरीबी देखी है, और किसी तरह के देश इस स्थिति में आया है कि हमें किसी को पराश्रित नहीं होना पड़ रहा। तो कृपया ऐसे हैवानों से आपको सावधान रहने की आवश्यकता आवश्यकता है, ऐसे ठगों से रहने सावधान रहने की आवश्यकता है। और गोदी मीडिया के जो पत्रकार अगर गांव में जाते हैं, मिलते हैं, तो पब्लिक उनका स्वागत किस रूप में करे, ये पब्लिक को सोचना है। चाहे डंडे से करे, जूते चप्पल से करे, करना है।
तो मतलब जाहिर तौर पर देखा जा सकता है कि किस तरीके से उन्होंने जनता को चेतावनी दे दी कि अभी भी मौका है, आप समझ जाइए कि, कि आप समझ जाइए जो किस तरीके की तानाशाही चल रही है देश में, इसको रोकना पड़ेगा। अगर MODI आएगा तो तानाशाही बरकरार रहेगी। लेकिन अब आपको सोचना है कि क्या करना चाहिए। लेकिन इस पूरी बातचीत पर इस पर आपकी क्या राय है, कहाँ तक इन्होंने सही बोला है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।